So hello guys, welcome back to my YouTube channel set time bound goal. This is Sandeep भैया। और गाइस ये वीडियो स्पेशल डिमांड पर है lateral entry वाले बच्चों के लिए, जो बच्चे diploma कर रहे हैं, जो diploma फाइनल ईयर में हैं, या जो diploma कर चुके हैं, या जो बच्चे BSc फाइनल ईयर में हैं या BSc कर चुके हैं, उनकी बड़ा रिक्वेस्ट थी कि भैया आप सिर्फ B.Tech फर्स्ट ईयर वालों के बारे में बात करते हो, आप थोड़ा सेकेंड ईयर वालों के लिए बताओ कि अगर अपने को A K T U, H B T U, triple M U T या फिर किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी में लेटरल एडमी-, lateral entry के थ्रू एडमिशन लेना हो तो कौन-कौन से कॉलेजेस, अ, एडमिशन दे रहे हैं, प्रोसेस क्या है। पहले जो यूपी लीट होता था खत्म हो चुका है, यूपी सीईटी पहले हुआ करता था वो भी खत्म हो चुका, हो चुका है। अभी भैया एडमिशन प्रोसेस क्या है, तो देखो लास्ट ईयर इन सारे कॉलेजेस में जो एडमिशन हुआ था CUET के थ्रू हुआ था, और इस साल भी मोस्ट प्रोबेबली CUE, CUET के थ्रू ही होगा। बट अभी बच्चों का ये भी कंसर्न है कि भैया वेबसाइट पे तो दिख नहीं रहा है, उसके बारे में भी मैं बात करूंगा। तो पहले मैं आपको ये बताने वाला हूं, कायदे के साथ सुनिएगा कि कौन-कौन से टॉप के कॉलेजेस हैं या कौन-कौन से कॉलेजेस पार्टिसिपेट कर रहे हैं CUET में या CUET के थ्रू आपको lateral entry दे रहे हैं, जो कि लास्ट ईयर दिए थे, उसके आधार पे मैं बता रहा हूं। पहला चीज आपको कॉलेजों के बारे में पता चल जाएगा, उनकी फ्ली-, फीस क्या है, उनका प्लेसमेंट क्या है, ऑलमोस्ट एक कॉलेज के बारे में जो बेसिक आइडिया आपको होना चाहिए वो आपको पता चल जाएगा। सब्जेक्ट कौन-कौन सा चूज करना है, क्योंकि जब अगर आप फॉर्म भर रहे हैं CUET का तो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन सबसे ज्यादा जरूरी है। अगर आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन सही नहीं है तो इसका मतलब ये है कि फिर आप काउंसलिंग में नहीं बैठ पाएंगे, क्योंकि काउंसलिंग के लिए CUET का एग्जाम देना ही सबसे बड़ा काम नहीं है, उसके साथ साथ काउंसलिंग के लिए CUET के एग्जाम के साथ साथ आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन भी सही होना चाहिए, तब कहीं जाके आपको काउंसलिंग में बैठने दिया जाएगा। तो मैं उसी के बारे में बात करने वाला हूं कि सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या होना चाहिए, आपका एग्जाम का पैटर्न क्या रहने वाला है और सिलेबस कहां से डाउनलोड करना है। क्योंकि जो लोग CUET LEET की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आई मीन CUET की प्रिपरेशन कर रहे हैं lateral entry के लिए, उनको पहले अपना सिलेबस एक बार देखना चाहिए, फिर स्टार्ट करना चाहिए। तो चलिए मैं एक एक करके उन कॉलेजों के बारे में बताना शुरू करता हूं। और हाँ, एक बात और भाई, अगर मैं आपके डिमांड पर वीडियो बनाया हूं तो भाई साहब आपको फटाफट चैनल सब्सक्राइब कर लेना है, बिल्कुल भी डिले मत करिएगा, क्योंकि lateral entry वालों की हर साल मैं हजारों बच्चों की काउंसलिंग कराता हूं। तो आपको फटाफट चैनल सब्सक्राइब कर लेना है, बेल आइकन दबा लेना है, क्योंकि हमारे पास वो डेटा है जो उन टीचर्स के पास भी डेटा नहीं है जो आपको lateral entry के लिए पढ़ा रहे हैं, क्योंकि वो, वो उनका काम अभी फिलहाल में पढ़ाना है और हमारा काम आपका एडमिशन कराना है। बिल्कुल आप चिंता मत करिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर मैं सेंट्रल यूनिवर्सिटीज की बात करूं तो एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी है जो GFTI है, जेईई मेन से भी ये मिलता है, जेईई B.Tech फर्स्ट ईयर में जेईई मेन और CUET दोनों से मिलता है, एक GFTI है और इसको हम बोलते हैं HNB गढ़वाल यूनिवर्सिटी। और इस यूनिवर्सिटी में अगर आपको जाना है तो physics, mathematics and computer science आपके पास होना चाहिए, या फिर आप physics maths and engineering graphic ले रहे हैं या physics mathematics and informatic practices ले रहे हैं तो भी आप यहाँ एडमिशन ले सकते हैं। और इसके लिए ये ब्रांचेज इस यूनिवर्सिटीज़ में अवेलेबल हैं। आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन बहुत ध्यान के साथ देखना है, क्योंकि फॉर्म भरते टाइम इसमें से कोई भी कोई भी जो भी एक आप लेना चाहें आप अप्लाई कर दीजिएगा और इसी के मार्क्स के बिहाफ पर आपको काउंसलिंग कराना होगा इनके अलग पोर्टल पे जाके और वहां से आपका एडमिशन होगा। एलिजिबिलिटी क्या है कि have to appear in CUET, passed either BSc और थ्री और फोर ईयर diploma with 45 degree aggregate और 40 डिग्री फॉर BSc स्ट्रीम, और ट्वेल्थ भी अगर आप BSc के थ्रू जा रहे हैं तो आप ट्वेल्थ भी पास आउट होने चाहिए, और अगर आप diploma के थ्रू जा रहे हैं तो ट्वेल्थ की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर मैं फीस की बात करूं तो फीस बहुत कम है, इलेवन के पर सेमेस्टर, और कॉलेज का जो कैंपस एरिया है ये भी काफ़ी ठीक है, मतलब आपका ये उत्तराखंड में है तो ठीक है, गढ़वाल में है तो वहाँ का मौसम बहुत सही रहता है, लेकिन मैं प्लेसमेंट के लिए इस कॉलेज को बिल्कुल भी आपको सजेस्ट नहीं करूँगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है आपका एपीजे अब्दुल कलाम एकेटीयू। ये कोई सेंट्रल यूनिवर्सिटी नहीं है, यह स्टेट यूनिवर्सिटी है। और अगर सबसे ज्यादा lateral entry में कहीं सीटें हैं ना भाई, तो एकेटीयू के अंदर हैं। एकेटीयू की जो काउंसलिंग होती है इसमें बहुत सारी गवर्नमेंट और बहुत सारी प्राइवेट कॉलेजेस पार्टिसिपेट करती हैं। अभी मैं देखता हूँ lateral entry में जो प्राइवेट नोएडा गाजियाबाद या लखनऊ कानपुर के जो प्राइवेट कॉलेजेस हैं उसमें बच्चा पहले ही एडमिशन ले लेता है, उसे लगता है कि मेरा एडमिशन ही नहीं हो पाएगा। तो भाई lateral entry में वैसे भी उनको सीट देना ही है। फर्स्ट ईयर के जो बच्चे सीटें कैंसिल करा के चले जाते हैं ना, तो वो सारे सीटें lateral entry वालों के थ्रू भरी जाती हैं। हालांकि ये बात सत्य है कि इसमें ट्रिपल एम यू टी और बाकी जो कॉलेजेस हैं वहां पर सिर्फ दस परसेंट सीटें ही lateral entry वालों के लिए होती हैं, पर ठीक है, नंबर lateral entry में नंबर ऑफ कैंडिडेट्स भी तो बहुत कम होते हैं। सोचो जेईई मेन वाले बारह तेरह लाख भरते हैं और तुम लोग तो बहुत कम हो, तो उस हिसाब से एक तो नंबर ऑफ सीटें भले कम है पर तुम्हारी संख्या भी कम है, तो कंपटीशन lateral entry में as compare to JEE main कम होता है। और दूसरा जो सबसे बढ़िया चीज यहाँ पे है वो ये है कि जितनी भी सीटें लोगों लोग फर्स्ट ईयर में कैंसिल करा के चले जाते हैं उसको चाहे गवर्नमेंट कॉलेज हो या प्राइवेट कॉलेज हो, उसको ये लोग सेकेंड ईयर में क्या कर देते हैं, lateral entry वाले बच्चों के द्वारा फिलअप कर देते हैं, ताकि आगे सीटें खाली ना रहे, यहाँ से भी कुछ पैसा आता रहे। Are you getting my point? I hope. तो अगर आपको एकेटीयू के किसी भी कॉलेज या किसी भी यूनिवर्सिटी से, एकेटीयू के काउंसलिंग में बहुत सारी यूनिवर्सिटीज भी पार्टिसिपेट करती हैं, आपको पता होगा, मेरी पुरानी वीडियोस भी देख लीजिएगा अगर आपको नहीं पता हो तो। तो अगर आपको यहां से B.Tech करना है, lateral entry में एडमिशन लेना है, तो आपको सबसे पहले जनरल टेस्ट की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। फिर इंजीनियरिंग, ग्राफिक या कंप्यूटर साइंस में से किसी एक को पकड़ लीजिए, और अप्लाइड मैथमेटिक्स एंड मैथमेटिक्स का जो सेक्शन है ये अनिवार्य है, दिस इज मैंडेटरी। ये दोनों तो मैंडेटरी है ही, इन दोनों में से कोई भी एक सब्जेक्ट आपके लिए है जो कि ऑप्शनल है। अब आपके मन में आएगा भैया इसका मैं सिलेबस कहां से डाउनलोड करूं, तो सिलेबस आप यहां से जाके डाउनलोड कर दीजिएगा, लिंक मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा। और एक बात और, जो लोग मुझसे काउंसलिंग कराना चाहते हैं, मैं साफ शब्दों में बात बोलता हूं कि देखो हमारी बुकिंग शुरू हो चुकी है और अगर आप श्योर हैं कि भैया अपने को इस बार एडमिशन लेना ही लेना है, यूपी के किसी कॉलेज में लेना है या बाहर भी मैं ले सकता हूं, तो आप जाके STBG academy application है हमारा, उसे डाउनलोड करके वहां से आप कोर्सेज बाई करना शुरू कर दें, बुक करना शुरू कर दें, क्योंकि बाद में टाइम नहीं मिल पाता है, क्योंकि बाद में हमारे पास वैसे भी सीटें लिमिटेड रहती हैं। तो आप पहले से बुक करके रखेंगे तो हम आपको क्या करेंगे, फिर पहले सबसे पहले हम आपकी ही काउंसलिंग पे आएंगे जैसे ही आपका रिजल्ट आएगा। तो सबसे पहले अगर आपको सिलेबस डाउनलोड करना है तो आप अपने हिसाब से, जैसे मान लीजिए आ, आपको जिसका भी है, जैसे जनरल का आपका आपको जनरल टेस्ट का की तैयारी करनी है तो आप जनरल टेस्ट पे क्लिक करो। Sorry, this is teaching aptitude. आपको जो भी करनी है तो यहां से आप सिलेबस देख लो। जैसे मान लो अपने को मैथमेटिक्स करना है या जनरल टेस्ट की तैयारी करनी है, तो जनरल टेस्ट के लिए जनरल टेस्ट का सिलेबस है और इसका कोड है, तो इसका सिलेबस देख लो। साठ क्वेश्चन में से पचास क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करने हैं और ये आपका सिलेबस है, बस इतना ही सिलेबस है। अब इस सिलेबस के बिहाफ पे आप कोई भी अच्छी सी किताब मंगाओ और अपनी प्रिपरेशन क्या कर दो, शुरू कर दो। I hope you are getting my point what I am saying to all of you. अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है कि आप क्या होने चाहिए, पास होने चाहिए, या फिर अपीयरिंग वाले भी अभी भर सकते हैं, पर लास्ट में एडमिशन के टाइम पे आपको अपना सर्टिफिकेट दिखाना पड़ेगा, डिग्री दिखानी पड़ेगी diploma वाली। तो ट्वेल्थ मतलब तीन साल का diploma पास होना चाहिए, ठीक है, और आ, क्या कहते हैं उसमें मिनिमम जो स्कोर होना चाहिए, ठीक है, and twelfth standard with mathematics securing a minimum forty five percent। बिना ट्वेल्थ वाले भी जा सकते हैं, परेशान मत हो। और एस सी एस टी वाला अगर कोई बंदा है तो फोर्टी परसेंट आपका diploma में होना चाहिए। इवन अगर आप तो, अगर आप बीएससी किए हो तो पहले बीएससी, पहले ट्वेल्थ विथ मैथ से होना चाहिए, फिर बीएससी होना चाहिए। This is the eligibility criteria for CUET। तो diploma वाले भी एलिजिबल हैं, बीएससी वाले भी एलिजिबल हैं, लेकिन बीएससी वालों को मैथ्स मैथ्स से ट्वेल्थ करना अनिवार्य है। ओके, अगर मैं फीस की बात करूं तो फीस इसका वेरी करता है कॉलेज टू कॉलेज, और सबसे ज़्यादा अगर सीट है ना तो इसी यूनिवर्सिटी के अंदर है। देखो एक गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, ये क्या है, गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, ये गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं आपके लिए जो एकेटीयू के अंदर पार्टिसिपेट करने वाले हैं। ये कुछ प्राइवेट कॉलेजेस हैं, मतलब एवरेज एवरेज ठीक ही ठाक हैं, शुरू वाले ठीक ठाक हैं, तो ये कुछ प्राइवेट कॉलेजेस हैं और ये कुछ यूनिवर्सिटीज़ हैं। अब लखनऊ यूनिवर्सिटी अपना अलग से लेगी, कब लेगी कैसे लेगी हम इस पर वीडियो बनाते रहेंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करके रखना आपके लिए बड़ा अनिवार्य हो जाता है, क्योंकि आपको अगर नहीं पता चला ना तो फिर बड़ा दिक्कत हो जाएगा आपके लिए। क्योंकि पिछली बार ऐसे मतलब जिन लोगों के डेढ़ दो सौ नंबर भी थे उनका भी एडमिशन हो गया था। लेकिन पता होना चाहिए आपको कि भाई साहब आ, क्या आ, है आपका मसला। आपको पता होना चाहिए कि किसका कब फॉर्म आ रहा है, किसकी कब काउंसलिंग हो रही है, किसका कब स्पॉट राउंड हो रहा है, क्योंकि लोगों को पता नहीं होता है। दस जगह शुरू में अप्लाई करते हैं जोश जोश में, और बाद में जब एक्चुअली में उनका नंबर आना होता है स्पॉट राउंड वगैरह या लास्ट राउंड वगैरह में, तो उनका जोश थोड़ा ठंडा हो जाता है और यही वो चूक जाते हैं। लेकिन हम हर एक पर बकुले की नजर बनाए रखते हैं कि कोई भी काउंसलिंग या कोई भी अपॉर्चुनिटी हमारे बच्चों के लिए मिस ना हो। हमने टीम बैठा रखी है इसी काम के लिए, और हर एक के रैंक के बेसिस पे जो उसको कॉलेज मिल रहा होता है हम वो कॉलेज उसको दिलवाते रहते हैं, सजेस्ट करते रहते हैं। तो आपसे यही गुजारिश रहेगी कि अगर आपको ज्यादा आइडिया नहीं है ना तो रिस्क मत लीजिएगा, जीवन के साथ खिलवाड़ मत करिएगा। हजार दो हजार इधर उधर बहुत सारे पैसे आपके काउंसलिंग में वैसे भी खर्च हो जाएंगे, लेकिन अगर आप हमारे साथ हैं तो एक स्ट्रक्चर्ड वे में आपकी काउंसलिंग कराई जाएगी। तो मैं बेस्ट कॉलेज की बात करूं तो आईआईटी लखनऊ है, उसके बाद जो कॉलेज है आपका आता है एनआईटी सुल्तानपुर, फिर वीआईटी झांसी, फिर एआईटीएच हो गया, फिर आरईसीज का नंबर आता है। तो आरईसीज में आरईसी बांदा है, आरईसी बांदा है, अंबेडकर नगर है, बिजनौर है, कन्नौज है, सोनभद्र है, मैनपुरी है और आजमगढ़ है, ठीक है। उसके बाद चार नए आरईसी खुले हैं, इसमें भी हो सके तो इस साल से lateral entry स्टार्ट हो जाएगा। पिछले साल नहीं हुआ था पर इस साल बहुत हद तक चांस है, क्योंकि जो सीटें बचेंगी वो lateral entry के थ्रू ही दी जानी चाहिए। जो फर्स्ट ईयर में सीटें बच गई होंगी वो lateral entry थ्रू के दी, दी जाएंगी, जिसमें आरईसी बस्ती है, गोंडा है, प्रताप मिर्जापुर है और प्रतापगढ़ है। तो ये नई आरईसी खुली है। उसके बाद कुछ यूपीटीटीआई कानपुर है, आईआईसीटी भदोही, आईआईएसटी और सीपेट जैसे कॉलेजेस हैं जिसमें भी एडमिशन होता है, तो आप बिल्कुल परेशान मत होइए। अब मैं प्राइवेट कॉलेजों की बात करूं तो ज्यादातर जो लोग भागते हैं वो नोएडा गाजियाबाद की तरफ भागते हैं और बहुत ईजिली एडमिशन होता है। कुछ बच्चे मुझसे कहते हैं कि सर एफडब्ल्यू होता है क्या lateral entry में, तो मेरा आंसर है कि नहीं। हाँ, अगर फर्स्ट ईयर में किसी एफडब्ल्यू वाले ने अपनी सीट कैंसिल करा के वो भाग गया हो तो हो सकता है कि उस सीट को भरा जब जाएगा तो एफडब्ल्यू स्कीम के तहत ही भरा जाएगा, तो एक आध दो चार सीटें तुम्हें दिख सकती हैं एफडब्ल्यू, नो डाउट, लेकिन एज सच कोई एफडब्ल्यू सीट बचती नहीं है, क्योंकि पांच ही परसेंट सीट होता है एफडब्ल्यू के लिए, तो बड़ा मुश्किल होता है एफडब्ल्यू सीट देखना <laughs> lateral entry में, बट कभी कभी दिख भी जाता है। तो मैं टॉप कॉलेजों की बात करूं तो यहाँ पे जेएसएस टॉप पे आता है, फिर एकेजी है, काइट है, उसके बाद तुम्हारा एबीएस है, गलगोटिया है, जीएल बजाज है, और फिर थोड़ा सा और लोअर कॉलेजेस भी आपके आ जाते हैं। एक टॉप के कुछ मतलब एक कुछ प्राइवेट कॉलेजेस की लिस्ट थी। यूनिवर्सिटीज में तुम्हारा बुंदेलखंड है, चौधरी चरण सिंह है, आगरा है, अवध है, डीडीयू है, सीएसए है। अब देखो यूनिवर्सिटीज अपने मन की हैं, इनका मन करेगा तो एक ही टू से लेंगी, इनका मन करेगा तो डायरेक्ट भी लेंगी, और वो और नो डाउट बहुत सारी, जैसे पिछली बार अवध यूनिवर्सिटी वगैरह ने अपनी सीट डायरेक्टली ही दे दी थी, सिर्फ मैकेनिकल वैकेनिकल की सीट ही इन लोगों ने एक ही की काउंसलिंग के थ्रू दिया था, तो ये अपने मन की होती हैं, तो तुम्हें इन पे भी नजर बनाए रखना पड़ेगा। अगर तुम्हारी रैंक या परसेंटाइल CUET में लो आ रही है तो, क्योंकि एडमिशन तो लेना है। और अगर तुम्हारी ये जिद हो कि नहीं मुझे एचबीटीयू में ही लेना है और तुम उतना बढ़िया नंबर भी नहीं लेके आओ तो नहीं मिलने वाला है एचबीटीयू में एडमिशन, तुम्हारा साल भी खराब हो जाएगा, फिर से तैयारी करना। तो अगर तुम्हें है कि भैया मुझे एचबीटीयू नहीं मिल रहा है तो दूसरे में लेना है, दूसरा नहीं मिल रहा है तो आईआईटी में लेना है, आईआईटी नहीं मिल रहा है तो आरईसी में लेना है, ये तुम्हें एक्सेप्ट करना पड़ेगा। जितना बढ़िया नंबर ले आओगे उतना बढ़िया कॉलेज मिलेगा, सिंपल फंडा है। अगर नंबर खराब हो गया तो तुम्हें कॉलेज खुद ही जाके ढूंढना पड़ेगा कि कौन सा कॉलेज तुम्हें एडमिशन दे रहा है। और ज्यादातर फर्जी जो जिन लोगों के मार्क्स कम होते हैं ना, वो ज्यादातर फर्जी स्कैम में पड़ जाते हैं। किसी भी या कोई भी काउंसलर गवर्नमेंट कॉलेज में तुम्हें सीट नहीं दिला सकता है दो चार लाख या दो चार हजार या बीस पच्चीस हजार पैसे लेके, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज के सीट, जो गवर्नमेंट कॉलेज की सीट है इसमें कोई मैनेजमेंट कोटा नहीं होता है और इनके चाचा की सीट नहीं है, ये सीटें गवर्नमेंट की हैं, गवर्नमेंट के पैसों से चलती हैं, तो मैनेजमेंट कोटा का कोई नाम ही नहीं है और इसमें कोई जुगाड़ नहीं चलता है। अब चाहे तुम्हें कोई जैसा भी ज्ञान दे ले, that is a different thing. हाँ, अगर कोई गवर्नमेंट कॉलेज ऐसा है जिसकी स्थिति इतनी खराब है कि वहां बच्चा पहुंच ही नहीं रहा है काउंसलिंग से, तो वो गवर्नमेंट कॉलेज डायरेक्ट एडमिशन दे रहा होगा, मैं मना नहीं कर रहा हूं, वो अपना अलग से फॉर्म निकालेगा क्योंकि भाई सीटें तो भरनी है ना। लेकिन कोई भी अच्छा कॉलेज ऐसा नहीं करता है क्योंकि ऑलरेडी वहां बच्चों की लाइन लगी होती है। ओके, अब मैं बात करूं तो जो अभी तक मैं अभी जो मैंने बात किया उसमें से जो सबसे बेस्ट कॉलेज है that is HBTU Kanpur, Harcourt Butler Technical University. अगर मैं बात करूं lateral entry में एडमिशन लेने के लिए तो ये ब्रांचेज हैं और पिछली बार तो बहुत लगभग 100 सीटें तक खाली रह गई थी lateral entry वालों के लिए, लगभग 100 सीटें थी। तो मतलब फर्स्ट, अब यहाँ क्या होता है ना, जैसे बायोटेक हो गया, फूड हो गया, प्लास्टिक हो गया, ऑयल हो गया, पेंट हो गया, लेदर हो गया, इन सारे ब्रांचेज में बच्चा फर्स्ट ईयर में आता है और सीट कैंसिल करा के भाग जाता है। या फिर कई बार ऐसा होता है कि इनकी लोअर ब्रांचेज भरती ही नहीं है, मैंने इस पर वीडियो भी बनाया था, तो इनकी लोअर ब्रांचेज में सीटें बहुत ज्यादा खाली रह जाती हैं। तो अगर किसी को यहाँ जाना हो तो बिल्कुल जा सकता है, लो रैंक तक एडमिशन हो जाता है। और लेकिन ये मैं बता दूं कि एचबीटीयू जो है केमिकल के लिए फेमस है और इसकी जो ब्रांचेज हैं ऑयल पेंट लेदर, इसमें डिग्री जो मिलती है केमिकल की ही अब से मिलने लगी है पिछले साल से। और स्पेशलाइजेशन आपकी किस में होती है, पेट्रोकेमिकल में या फिर किसी का ऑयल में, पेंट में या लेदर में, ऐसा हो जा हो गया इस बार से। मैं सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की बात करूं तो वही same AKTU, HBTU, triple MUT तीनों का सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन सेम है। मैथमेटिक्स मतलब मैथ में मैथ्स, बेसिक मैथ्स और अप्लाइड मैथ्स दोनों आएगा। फिर computer science and graphic, computer science, अगर कंप्यूटर साइंस नहीं ले रहे हो तो इंजीनियरिंग ग्राफिक और जनरल टेस्ट, ये subject combination you have to follow. और वही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, या तो तीन साल का diploma होना चाहिए या फिर BSc होना चाहिए। परसेंटेज का क्राइटेरिया तुम यहाँ पे देख सकते हो कि 60% और 55% फॉर जनरल, एसटी और ओबीसी।
और अगर मैं फीस की बात करूं तो थोड़ी सी फीस महंगी है, एक लाख पैंतीस हज़ार इसकी फीस है। और हॉस्टल और मेस मिला के इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये हॉस्टल और छत्तीस हज़ार मेस का, तो थोड़ा कॉलेज महंगा पड़ता है। पर प्लेसमेंट के मामले में सबसे फाड़ू कॉलेज है यूपी में, यूपी स्टेट के अंदर जो lateral entry दे रहे हैं, हाईएस्ट पैकेज 44 LPA, average package 8 LPA और हाईएस्ट इंटर्नशिप यहाँ से A one L P, one lakh per month का लगा था। तो काफी शानदार कॉलेज है हरकोट बटलर टेक्निकल यूनिवर्सिटी। उसके बाद जो आता है ये एच बी टी यू से भी शानदार कॉलेज है, इन I G D T U है, दिल्ली का कॉलेज है, लेकिन यहाँ पर एडमिशन होता है सिर्फ गर्ल्स का और पचासी परसेंट सीट्स रिजर्व है दिल्ली की लड़कियों के लिए और <laughs> बाकी सीट्स कहीं के, बाकी पंद्रह परसेंट में कहीं के भी बच्चों का एडमिशन हो जाएगा। मैंने सिर्फ दो ही ब्रांच दिखाई हैं क्योंकि ज़्यादातर यहाँ दो ही ब्रांचेस खाली रहती हैं, पर अगर कोई फर्स्ट ईयर वाले बच्चे इलेक्ट्रॉनिक्स या दूसरे ब्रांच भी में से भी छोड़ के अगर जाते हैं तो lateral entry में कई पिछली बार इलेक्ट्रॉनिक्स की भी सीट्स वैकेंट थी। फीस है एक लाख पाँच हज़ार से लेकर एक लाख पंद्रह हज़ार तक पर ईयर और इसका जो एवरेज पैकेज है मीडियम सैलरी ट्वेंटी एल पी है, सोचो ट्वेंटी एल पी है, that is one of the best college. पूरे जो स्लाइड है जो मैं दिखा रहा हूं उनमें से सबसे बेहतरीन कॉलेज है। हाईएस्ट पैकेज आपका 55 एल पी है और सो जो कि एडोबी ने दिया था, नेशनल पैकेज है, और इंटरनेशनल अमेजॉन में 1.2 सी आर का लगा हुआ था और हाईएस्ट इंटर्नशिप जो लगी थी 1.6 लाख पर मंथ उबर में लगी हुई थी। तो यही कॉलेज इन आई जी डी टी यू काफी शानदार कॉलेज है। अगर तुम्हें एडमिशन यहां मिल रहा है तो बिल्कुल तुम ले सकते हो, but this is only for girls not for boys. अब इसके बाद आता है भाई अपने शहर का college, that is triple M U T Gorakhpur. और गोरखपुर के लड़के जो diploma कर रहे हैं वहां के आसपास क्षेत्रों में, उनका एक ही एम होता है कि ट्रिपल एम में जाना है, ठीक है। बट मैं मजाक कर रहा हूँ, कुछ का इससे भी अच्छा एम होगा, बट ज़्यादातर बच्चों से जब मुलाकात करता हूँ बोलता हूँ किसकी तैयारी कर रहे हो, ट्रिपल एम की तैयारी कर रहे हैं, पढ़ते हैं CUET की, कहते हैं ट्रिपल एम की। तो इस हिसाब का रोला है ट्रिपल एम का वहाँ के आसपास के बच्चों में जो वहाँ diploma कर रहे हैं, प्राइवेट से या गवर्नमेंट से, जैसा भी हो। तो यहां पर एडमिशन के लिए फिर वही सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन चाहिए, कंप्यूटर साइंस या फिर ग्राफिक और मैथ्स और जनरल टेस्ट। अगर मैं बात करूं तो यहां पे भाई एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वही है तुम्हारा, या तो तुम diploma, diploma वाले होने चाहिए या फिर BSc होने वाले होने चाहिए। और फीस जो है बयासी हज़ार नौ सौ रुपये, तिरासी हज़ार, और अगर हॉस्टल वॉस्टल ले रहे हो तो एक लाख बीस हज़ार तक पूरा पड़ जाता है। और अगर मैं हाईएस्ट पैकेज की बात करूं तो यहाँ से बावन लाख का लगा था, एवरेज पैकेज सेवन एल पी ए का है, मीडियम सैलरी four point five L P A का है। और जो मिनिमम बच्चे की जॉब लगी थी, जो सबसे लोवेस्ट पैकेज यहाँ से गया था, वैसे जीरो ऑफकोर्स, लेकिन जॉब लगी थी जिसकी सबसे कम में, वो टू पॉइंट फाइव, ढाई लाख पर एनम की जॉब थी, सॉरी ढाई लाख पर एनम की जॉब थी उसकी। तो ये ट्रिपल एम यू टी का पूरा डेटा रहा। अच्छा, मैं, मेरा मन था कि मैं डिस्कस करूं कि कौन से कॉलेज में नंबर ऑफ सीट्स कितनी है और इसके लिए कट ऑफ कितना जाता है, बट ये था कि लंब, वीडियो लंबी हो रही थी तो मैंने बोला चलो उसको दूसरे पार्ट में कर दूंगा। तो अगर तुम में से किसी को इंटरेस्ट हो कि भैया आप अब कट ऑफ पे वीडियो बनाइए और, इस बात पे वीडियो बनाइए कि आ, कितनी सीटें हैं, तो बोलना मैं बना दूंगा। देखो यूपी के जितने कॉलेजेस हैं उसमें पचपन से साठ हज़ार की स्कॉलरशिप आ जाती है, तो ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आपके पेरेंट्स की इनकम किससे पाँच लाख से कम है तो इजीली यहाँ पर स्कॉलरशिप मिल जाती है, तो आप बिल्कुल परेशान मत होइएगा। उसके बाद है अपना लखनऊ यूनिवर्सिटी। लखनऊ यूनिवर्सिटी कभी ए के टी यू से लिया करता था, ए के टी यू की काउंसलिंग के थ्रू लिया करता था। वैसे तो ये अपना इंडिपेंडेंट यूनिवर्सिटी है, बट पिछले साल ये ए के टी यू से अलग हो गया और अपना अलग से ले रहा है। और इसकी फीस पड़ती है लगभग एक लाख बीस हज़ार सालाना। और मैं यूनिवर्सिटी घूम के आया हूँ, कैंपस वैम्पस बन रहा है, मोस्टली बन चुका है और ठीक है। आई I T Lucknow के जस्ट सामने ही है इसका, मतलब पीछे ही है, पीछे वाले उसके गेट से निकलो और इसके आगे वाले गेट में एंटर कर जाओ, तो इस तरीके का है। अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे सीएससी है, एआई है, ईसी है, इलेक्ट्रिकल है, mechanical, many more branches are there. Subject के लिए वही चाहिए आपका, मैथ्स और इंजीनियरिंग ग्राफिक चाहिए और जनरल टेस्ट चाहिए, और इंजीनियरिंग ग्राफिक या कंप्यूटर साइंस में से कोई एक ऑप्शनल आपके पास है, या तो आप diploma वाले हो या आप BSc वाले हो। अगर आप इन दोनों में से किसी कोर्स वाले हो तो यहाँ अप्लाई कर सकते हो। 45% का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और एससी वालों के लिए 40% का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। अब मैं आगे बात करता हूं एमजेपीआरयू रोहिलखंड, ये रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर एस सी एस टी वालों का बहुत कम पैसा लगता है और अगर मैं इस कॉलेज की बात करूँ तो यहाँ पर भी इजीली एडमिशन हो जाता है। ये जो कोर्सेज ऑफर हो रहे हैं C S C, E C, instrumentation, electrical, mechanical और केमिकल जैसे कोर्सेज ऑफर हो रहे हैं, बहुत लो रैंक पे भी मैंने एडमिशन होते हुए यहाँ देखा है। और अगर आपको सब्जेक्ट चूज करना हो तो आपको मैथ्स और जनरल टेस्ट, इंजीनियरिंग ग्राफिक या कंप्यूटर साइंस में से कोई एक चूज कर लीजिएगा। और ये आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। जनरल की फीस तिरसठ हज़ार आठ सौ है, एस सी एस टी की फीस जो है छियासी हज़ार है, जिनके पेरेंट्स की इनकम ढाई लाख से कम है। तो ये रहा रुहेलखंड यूनिवर्सिटी के बारे में एक आइडिया आपको मिल गया होगा। उसके बाद यहाँ से जो भी कॉलेजेस हैं, these are private colleges, जो lateral entry they are providing also lateral entry है ना, गलगोटिया वगैरह भी प्रोवाइड कर रहे हैं नो डाउट। तो कुछ कॉलेज, कुछ प्राइवेट कॉलेजों की भी लिस्ट है जो मुझे बिल्कुल भी कुछ खास नहीं लगे, मतलब कि मैं बहुत ज़्यादा वो करूँ, लेकिन मैं बता रहा हूँ क्योंकि तुम्हें फॉर्म भरते टाइम तुम्हें पता होना चाहिए कि कौन कौन सा कॉलेज क्या करवा रहा है, lateral entry करवा रहा है। तो अगर तुम्हें ये पता रहेगा तो ईजी हो जाएगा तुम्हें फॉर्म भरने में। तो इनके जो lateral entry के सब्जेक्ट्स हैं वो यहाँ पे दिए हुए हैं, तो तुम यहाँ से देख लेना। बाकी मैं पीपीटी अपने उस पर भी डाल दूंगा। तो ये लिस्ट थी कुछ कॉलेजों की जो lateral entry दे रहे थे। ज़्यादातर मैं प्राइवेट कॉलेज को ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं किया, मैंने आइडिया दे दिया, बाकी तो गवर्नमेंट कॉलेज मैंने सारे तुम्हें बता दिए हैं। तो अगर अब तुम चाहते हो कि भैया सिलेबस, कट ऑफ और नंबर ऑफ सीट्स पर एक वीडियो बना दो, तो definitely I would like to create a video. But मुझे देखना यह है कि भाई वीडियो में रिस्पांस कैसा आता है, कौन-कौन लोग मुझे देख रहे हैं, किसी को मेरी वीडियो से फायदा हुआ भी या नहीं हुआ, या बस मैं वैसे ही सूखी रेत में नाव चला रहा हूँ। कहीं ऐसा तो नहीं है कि मैं सूखी रेत में नाव चला रहा हूँ। तो अगर तुम्हें लग रहा है कि हाँ भैया मुझे आपकी जरूरत है, तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स में बताइए, आपकी बिल्कुल सहायता की जाएगी। क्योंकि कोई भी ऐसा यूपी का कॉलेज नहीं है जो lateral entry प्रोवाइड कराता हो और हमारे बच्चे वहां नहीं हो। Each and every college there are our students. तो don't worry guys, I am here for your help. तो और कभी डाउट हो तो फटाक से नीचे कमेंट बॉक्स में, सॉरी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर भी होगा, you can call me also. Okay guys, तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद।